दोस्तों BPSC TRE 3 री एग्जाम का जो है एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। कैसे आपको एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो है एक लाइव डाउनलोड करके दिखाने वाला हूं, ताकि आप इसी प्रोसेस से जो है अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकें और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको जो है एग्जाम सेंटर पर लेकर जानी है, इसकी भी हम यहाँ पे आपको जानकारी देने वाले हैं। देखिए, आपको आना है बीपीएससी की Official Website पे, या आप गूगल में जाएंगे, सर्च करेंगे DS HELPING FOREVER. जैसे आप DS HELPING FOREVER Google में जाके सर्च करेंगे, आपको एक वेबसाइट मिलेगा। यहाँ पे आप देखेंगे लाइव अपडेट में आपको BPSC TRE 3 exam आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने को लेकर यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ पे आप सारी जानकारी को देख पाएंगे और यहाँ पे आपको जो है ना इस तरह से एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का एक ऑप्शन मिलेगा। आप इस पर सीधे क्लिक करेंगे, सीधे आपका जो है ये पेज लेकर जाएगा यहाँ पे। या अगर आप बीपीएससी के थ्रू आना चाह रहे हैं तो ये बीपीएससी का Official Website है। यहाँ पे आपको जो है ऑनलाइन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, इस पे ओके करना। ओके करते ही ये रिडायरेक्ट करेगा दूसरे वेबसाइट पे। अब यहाँ पे क्या करना है, अपना यूजर नेम, पासवर्ड और कैप्चा कोड भर के लॉगिन करना होगा। यूजर नेम जब आप BPSC TRE 3 के लिए फॉर्म भरे थे, रजिस्ट्रेशन किए थे, तो वहां पे आपको एक यूजर आईडी मिलता है, तो उसी यूजर आईडी के थ्रू ही आपको यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड्स, लॉगिन करना है। तो यूजर आईडी देखिए आप भूल चुके होंगे, मुझे मोस्टली लोग भूल चुके होंगे, तो उस केस में आप यहाँ से फॉरगेट भी कर सकते हैं, या अपने मेल को भी चेक करिए, मेल पे भी आपको जो है यूजर आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। बीपीएससी आप लिखेंगे ना मेल में जाकर सर्च बार में, तो वहां पे आपको शो कर देगा। या फॉरगेट करने का भी ऑप्शन है, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पता होना चाहिए और एग्जाम यहाँ पे छोड़ दीजिए, डेट ऑफ बर्थ भर दीजिए या मोबाइल नंबर भर दीजिए, या ईमेल चूज करेंगे तो ईमेल आईडी भरना होगा। तो जो भी आप भरना चाहते हैं यहाँ पे आपको जो है डिटेल्स भर के, कैप्चा कोड भर के आपको रिट्राई पासवर्ड पे क्लिक करके पासवर्ड को जो है रिट्रीव कर लेना है। तो जो लोग भूल चुके हैं वो फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, यूजर नेम पासवर्ड लिख के लॉगिन करते हैं। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो है डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपकी सारी जानकारी शो करेगा। अगर आप यहाँ पे फॉर्म प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप फॉर्म भी प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको एडमिट कार्ड का सेक्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको अपलोड फोटो का ऑप्शन मिलेगा, यानी जब तक आप फोटो नहीं अपलोड करेंगे आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होगा। तो अभी प्रेजेंट में एक हाफ जो है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको अपलोड करना है, इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे अपना जो है फर्स्ट नेम, यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम को कंफर्म करना है, यहाँ पे फादर्स नेम, फादर्स नेम को कंफर्म करना है, फिर मदर्स नेम, मदर्स नेम को कंफर्म करना है। तो अपना नाम, पिताजी का नाम और माताजी का नाम, तीनों आदमी का नाम लिखेंगे। और यहाँ पे अपलोड पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ 25 केबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 250 बाई 250 का यहाँ पे विड्थ और हाइट होना चाहिए। तो ये आप क्या करेंगे, यहाँ से चूज करके कैंडिडेट्स का बहुत सारे गलती कर देते हैं, दूसरे का फोटो अपलोड कर देते हैं। भाई यहाँ कैंडिडेट्स का ही फोटो अपलोड करना है और कैंडिडेट्स का ही जानकारी यहाँ पे आपको लिखना है। तो हमें पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ को क्या करेंगे, चूज करेंगे और चूज करके अपलोड करेंगे और उसके बाद से यहाँ पे सबमिट इमेज पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है आपका क्या होगा, एडमिट कार्ड शो करेगा। फोटो अपलोड करने के बाद से फ्रेंड्स आपका यहाँ पे इस प्रकार से जो इमेज सबमिटेड दिखा देगा सक्सेसफुली, और यहाँ पे बोल रहा है कि गो बैक टू डैशबोर्ड और डाउनलोड योर एडमिट कार्ड। अब आपको डैशबोर्ड पे आ जाना है जहां आप लॉगिन किए थे। अब आपको क्या करना है ना, पेज को एक बार यहाँ से रीलोड करना है, या यहाँ से भी राइट क्लिक करके रीलोड कर सकते हैं।
अब यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड देखिए यहाँ पे शो हो जाएगा। जब तक यहाँ फोटो अपलोड नहीं करेंगे तब तक आपका एडमिट कार्ड यहाँ पे शो नहीं करेगा। तो हम यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे। अब हमारा जो इस प्रकार से आएगा इसको डिक्लेयर करेंगे। यहाँ पे कैप्चा कोड जैसे जैसे लिखा हुआ है वैसे वैसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे और उसको इसे डाउनलोड एडमिट कार्ड पे क्लिक करेंगे। हमारा देखिए इस प्रकार से एडमिट कार्ड शो कर देगा। ये हमारा प्रॉपर जो एडमिट कार्ड हो गया। यहाँ पे आपका सारा जानकारी शो होता है। यहाँ पे आपको रिपोर्टिंग टाइमिंग, यहाँ पे एंट्री गेट क्लोजिंग टाइमिंग और यहाँ पे आपका एग्जाम डेट, इसके बाद से एग्जाम का टाइमिंग, कौन सा सब्जेक्ट है और आपका डिस्ट्रिक्ट सेंटर कोड क्या है। तो यहाँ पे अभी यहाँ पे देखिए एडमिट कार्ड तो यही है, ओरिजिनल आपको यही लेकर जाना है, लेकिन आपका जो है यहाँ पे कोड दिया हुआ है ना, डिस्ट्रिक्ट कोड, सेंटर कोड, ये आपका सिर्फ और सिर्फ जिला का नाम शो कर रहा है। डिटेल में कब आएगा तो एग्जाम से दो दिन या तीन दिन पहले आएगा। तो हम आपको एक अलग से वीडियो बना के बता देंगे किस प्रकार से अपना जो है डिस्ट्रिक्ट सेंटर कोड पता करेंगे। उसको भी लॉगिन करके ही आपको पता करना होगा प्रॉपर एड्रेस के साथ कि किस स्कूल में, किस विद्यालय में आपका एग्जाम गया हुआ है। यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इस प्रकार से जो है आपको अटेंडेंस सीट ये आपको भरना होगा। तो यहाँ पे अभी आपको कुछ नहीं करना है। जब आप एग्जाम सेंटर में चले जाएंगे, अंदर चले जाएंगे, तो यहाँ पे आपको जो है ये साइन वगैरह मतलब कराया जाएगा और आपसे सिग्नेचर हिंदी इंग्लिश में कराया जाएगा। ओएमआर सीट नंबर भरवाना होगा, क्यूबी सीरीज भरवाना होगा, मतलब वो लोग भरवाएंगे आपसे, इनविजिलेटर भरवाएंगे आपसे। ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे देखना है। अब यहाँ पे आपको बताया गया ढाई घंटे पहले परीक्षा पे आपको पहुंचना है। परीक्षा प्रारंभ होने से पहले फ्रेंड जो है एक घंटा पहले आपको जो है परीक्षा कक्ष में अनुमति दी जाएगी, तो ये विशेष ध्यान देना है आपको। तो ये सारे गाइडलाइंस फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अच्छे से पढ़ लेना है। अब यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। तो आवेदन में वर्णित फोटो पहचान पत्र के बिना प्रवेश वर्जित है। जब आप फॉर्म भरे थे तो उसमें कौन सा आपने आईडी प्रूफ दिया था, उसी आईडी प्रूफ को आपको लेकर जाना है। तो आपने आधार कार्ड दिया होगा या वोटर आईडी कार्ड दिए होंगे, कुछ ना कुछ आईडी प्रूफ दिए होंगे, वही आईडी प्रूफ आपको लेकर जाना है। और एडमिट कार्ड को डाउनलोड करके जो है सही से लेकर जाना है, जिसपे बारकोड जो है अच्छे से लगा होना चाहिए। तो बारकोड वाला ही आपको डाउनलोड करना है। पता चले कि आप लॉगिन करके डाउनलोड पे क्लिक करें, बारकोड नहीं आ रहा है सर्वर एरर की वजह से, तो विशेष ध्यान देना आपको। तो आपको सही से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। इसके अलावा आपको कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स वगैरह नहीं लेकर जाना है। बाकी आप सबको पता है ओएमआर सीट आपको मिलेगा तो उसमें आपको गोला करना होता है, तो बाकी उसके लिए आपका ब्लू या ब्लैक जो है बॉल पॉइंट आप पेन लेकर जाएंगे ताकि आप गोला कर सके। ये सारी जो है गाइडलाइंस यहाँ पे आपको दिया हुआ है, आप एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आएगा कि किस प्रकार से आपको जो है बीपीएससी टीआरई थर्ड के लिए एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है। आपके मन में कोई भी डाउट है, comment है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।